Hey guys, welcome back to my YouTube channel. और मैं आपको लेकर आ गई हूँ आज ये एक रेसिपी देने के लिए जो आप लोगों की बहुत सारी फरमाइश थी कि मैं chanekidalkahalwa जो shabebarat में बनाते हैं, जैसे shabebarat का आज मुबारक दिन है जिसमें आप लोग रात भर इबादत करेंगे, दुआएं करेंगे, रोज़े रखेंगे। तो बहुत सारे मुस्लिम लोग भी मेरे चैनल पे ऐड हैं जिन्हें तो ये पता है इसकी रेसिपी क्या होती है, कैसे आप फटाफट बना सकते हैं इसे। लेकिन बहुत सारे नॉन मुस्लिम लोग हैं जो मेरी चैनल्स पे जुड़े हुए हैं, youtube चैनल का मेरी फैमिली का हिस्सा है, जिन्हें इसकी रेसिपी चाहिए थी जो फटाफट बन जाए। तो मैंने आपको दिखाया है यहाँ पर कि यहाँ पर इस तरह से मैंने कुछ सामान लिया हुआ था। तो मैं शुरू करती हूँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क्योंकि जब भी हम लोग कुछ भी बनाने जाते हैं अपने ऊपर वाले का नाम लेकर ही शुरू करना चाहिए। कभी भी अगर ऐसी कोई चीज़ नज़र नियाज़ की बनाते हैं तो मैंने ली है चने की दाल, चीनी ली है, तीन इलायची ली है, कुछ मेवे लिए हैं। मेवे आप जो भी यूज़ कर सकते हैं करते हैं वो लीजिए। और फिर मैंने नारियल का बुरादा लिया है, देसी घी लिया है। इस तरह से देखिए देसी घी हमारे घर का जमा हुआ है तो मैंने थोड़ा सा निकाल लिया है। मैं बहुत कम क्वान्टिटी में बना रही हूँ क्योंकि ये हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा बनेगा, बट मैं आपको फटाफट रेसिपी देने के लिए बता रही हूँ। फिर हमने ये सब लेने के बाद चने की दाल को भिगो के रख भी सकते हैं आप, नहीं तो डायरेक्ट मैंने डायरेक्ट बनाया क्योंकि मुझे झटपट ये हलवा चाहिए था, पाँच से दस मिनट में बन जाता है। तो मैंने कुकर लिया, कुकर में ही चने की दाल मैंने धो के डाल दी। ये कम से कम कुछ नहीं तो आप तीन से चार लोगों के लिए बना सकते हैं। ये दो से तीन कप चने की दाल है जिसे मैंने भिगो आपको धो ली है अच्छे से, जो मैंने अभी ली थी। और इसमें मैं क्या करूँगी, दूध ऐड करूँगी क्योंकि मुझे झटपट बनाना है और आपको रेसिपी देनी है। तो जितने भी नॉन मुस्लिम लोग हैं जो मेरे चैनल पे ऐड हैं, जो इस रेसिपी का इंतज़ार कर रहे थे, तो वो फटाफट देख लें इस तरह से। तो मैंने चने की दाल ली है, चने की दाल में मैंने डाली है इलायची, तीन इलायची जो मैंने ली हुई थी मैंने इसी में डाल दी है। और उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी दूध। तो दूध जो है आपका बॉयल किया हो लेकिन वो ठंडा हो, मतलब तुरंत खौलता हुआ दूध नहीं डालना है। और इतना डालना है हमें चने की दाल में दूध कि सिर्फ चने की दाल मतलब गल जाए, क्योंकि अगर ज़्यादा हम गीला करेंगे तो वो मज़ा नहीं आता। तो फिर हम क्या करेंगे, मैंने एक तरफ इसे रख दिया है और दूसरी तरफ मैंने पैन चढ़ा दिया है, क्योंकि जितने भी मैंने ड्राई फ्रूट, क्योंकि हमारे यहाँ पे जो ड्राई फ्रूट खाए जाते हैं मैंने यूज़ करे, आप इसमें जो भी ड्राई फ्रूट आपके घर में आप यूज़ करते हैं खाते हैं आप वो लीजिए। तो मैंने ये तीन से चार, दो कप, दो से तीन कप चने की दाल है, दो से तीन के या ढाई कप चने की दाल है। और इसमें मैंने इतना बादाम काजू हमारे यहाँ पे और नारियल खाया जाता है, जैसे बच्चे होते हैं नहीं पसंद करते हैं किशमिश वगैरह, तो मैंने लिए उसे मैंने अच्छे से देसी घी में फ्राई कर लिया है। फिर देखिए मैंने एक सीटी आने तक मैंने इस तरह से देखा तो मेरी चने की दाल गल गई थी, इतनी गल गई थी कि मैं इसे बारीक पीस सकूं, भुरभुरी सी जो होती है हल्की सी बने, गीली ना बने। फिर मैंने इसको हल्का सा गर्म करा, फिर मैंने इसको पीस लिया। पीस आप सिल पे भी सकते हैं, मैं सिल पे पीसती हूँ जब ऐसे कोई नियाज का होता है या मुझे, क्योंकि आप मिक्सी में पीसते हैं तो वो ज़्यादा गीला बन जाता है, तो मैं इसे सिल पर पीसती हूँ। तो जो लोग सिल यूज़ कर सकते हैं करते हैं तो वो कर सकते हैं, नहीं तो मिक्सी में पीस लीजिए। फिर कढ़ाई में गर्म कर लीजिए अपना घी। तो घी मैंने धीरे धीरे मैं इसमें डालती जा रही थी और क्योंकि मुझे घी ऊपर से भी ऐड करना है तो मैं इतना डालूँगी कि मेरी चने की दाल को मैं भून सकूँ। तो जो मैंने चने की दाल का भी मिक्सर जो तैयार किया हुआ है, जो मेरा तैयार हुआ है भुरभुरा सा, तो मैंने इसमें जो देसी घी गर्म हो गया है, उसके बाद मैंने ये चना जो मेरी दाल थी इसको मैं इस तरह से क्या करूँगी, अच्छे से भून लूँगी। ये गोल्डन ब्राउन हो जाने चाहिए, क्योंकि मैं ये आपको रेसिपी देने के लिए जल्दी जल्दी बना रही थी, तो मैं आपको सिर्फ आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा कि इस तरह से, क्योंकि कलर नहीं आ रहा था वीडियो में, रात का टाइम था, तो मैं आपको ये इसीलिए बता रही हूँ, मैंने शॉर्ट पहले ही डाल दिया था इसीलिए आपके लिए। तो फिर मैंने ये क्या करा है, यहाँ पर चीनी ली है, मैंने उसको भून के रख लिया। फिर मैंने एक चाशनी तैयार करी है जिसमें मैंने जितना भी आप टेस्ट मीठा खाते हैं उतनी आप चीनी लीजिए, उसमें एक क्वान्टिटी इतना पानी डालिए कि चाशनी बन जाए, जैसे आप अगर हाथ से उसे देखते हैं फिंगर से तो उसमें तार बनने लगे। और इसमें मैंने थोड़ा सा food कलर ऐड करा है और दो इलायची डाली है। और आप इसमें अगर इलायची डालना चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर दे। जब इसमें खौल आ जाए यानी इसमें उबाल आ जाए तो जो हमारा भुना हुआ चना, चने की दाल रखी हुई थी जो हमने पीसी हुई थी, इसको ऐड करना है और इसको चलाते रहना है। आप याद रखिएगा, अगर आप इसे चलाएँगे नहीं तो ये नीचे लग जाता है, तो इसे कंटिन्यू चलाते रहिए। उसके बाद ये थोड़ा सा थिक हो जाएगा, चलाते चलाते ये गाढ़ा हो जाता है। तब उस टाइम पे जो मैंने मेवे फ्राई करे थे उसको मैंने महीन महीन से काट लिए हैं ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए इस हलवे में। तो आप इस तरह से देख रहे हो मैं बना रही थी, तो मैंने आपको फिर से मैं दिखा रही हूँ कि मैंने बहुत महीन जो है कर लिए हैं, ड्राई फ्रूट्स को काट लिया है। और इसको मैंने जब ये खौल आ गया है, गाढ़ी हो गई है मेरी चने का ये जो हलवा है गाढ़ा हो गया है, तो ये इसमें मैंने मिला लिया, अच्छे से मिला लेंगे। और देख लीजिए food कलर से कलर कितना प्यारा आया है। तो food कलर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप कर सकते हैं यहाँ पर। फिर मैं इसे चलाती रहूंगी, जब तक चलाती रहूंगी जब तक ये और गाढ़ा ना हो जाए, क्योंकि हमें इसे कतलियां बनानी है। तो चने की दाल की कतली का हलवा भी लोग बहुत बनाते हैं और ऐसे भी लोग रखते हैं। तो मैं जब तक इसको गाढ़ा करती रहूंगी, इसको आप बिल्कुल भी नज़र अगर आप हटाएंगे तो ये नीचे लगने लगेगा, जल जाएगा। तो आप बस इसे चलाते रहिए जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए, थिक हो जाए। इस तरह से देखिए इसकी जो क्वांटिटी है ये चेंज हो रही है। फिर मैंने यहाँ पर देसी का घी फिर से मिलाया है, क्योंकि मुझे आ, मैंने आधा फ्राई के टाइम पे मिलाया था और आधा मैं इस पर ऐड करती जाऊंगी। इससे क्या होगा, जितना आप इसमें घी वगैरह यूज़ करते हैं उतनी अच्छी आपकी कतली निकल के आती है। तो इसको भी हम खूब अच्छे से चला लेंगे। फिर देखिए इस तरह से यहाँ पर ये और गाढ़ा होता जा रहा है। मैंने इसमें थोड़ा सा देसी घी और ऐड करा है। स्टार्टिंग में अगर आप चाहें तो देसी घी एकदम ज़्यादा डाल सकते हैं भूनने के टाइम पे भी। और अगर यहाँ पे इस स्टेज पे मैं जिस तरह से बनाती हूँ और झटपट बन के तैयार हो जाता है तो मैं इसी तरह से बनाती हूँ। तो फिर सबका तरीका अलग अलग होता है हलवा बनाने का, तो मैं इस तरह से बनाती हूँ। देखिए आप साइड में वो लग भी रहा है और मैं इसे चलाती जा रही हूँ। फिर मैंने क्या करा, एक तशला लिया, लोहे का बर्तन लीजिएगा, स्टील का लीजिएगा, उसमें घी लगा लीजिएगा। अगर आप देसी घी वगैरह खाते हैं तो ठीक है, नहीं तो नॉर्मल जो घी होता है उसे लगा लीजिए पूरे में, क्योंकि हमें ये जो हलवा आप देख रहे हैं अब हमें इस पे फैलाना है और उसके बाद इसकी कतली बनानी है। तो मैं स्टेप बाय स्टेप इसीलिए आपको बता रही हूँ। तो देखिए मैंने बड़ा सा तशला लिया हुआ है, उसमें मैंने देसी घी अच्छे से पूरे पे लगा लिया, आपको नजर आ रहा होगा, हाथ से ब्रश से आप जैसे भी लगाना चाहें, ताकि नीचे जब हम कतली निकालेंगे तो बहुत ही अच्छी कतली बन के निकलती है। फिर देखिए कितना ये ठीक हो गया है हलवा बन के, क्योंकि मैं भूनती जा रही थी।
कभी भी कोई भी चीज़ हो, आप अगर खाना बना रहे हैं, मसाला हो या हलवा हो या कोई भी चीज़, उसे जितना ज़्यादा भूनेंगे उतना अच्छा टेस्ट आता है। फिर देखिए मैंने इसकी क्वालिटी क्वांटिटी जितनी भी थी हलवे की, मैंने इसे क्या करा, इस तरह से लिया और चारों तरफ से मैं तशले को गोल गोल घुमा रही हूँ। मतलब मैं हाथ से अभी नहीं लगा रही क्योंकि बहुत गर्म है, तो मैंने चारों तरफ से इसको राउंड राउंड घुमाया है और उसके बाद मैं उसको हल्का हल्का सा पटक रही हूँ ताकि इससे क्या होगा ना, जो आपका हलवा है वो पूरे में फैल जाएगा। देखिए इस तरह से आपको भी करना है, तुरंत हाथ नहीं लगाना है। इससे क्या होगा, वो पूरे में अपने आप से वो शेप ले लेता है, वो अपने आप से फैल जाता है। और उसके बाद हम क्या करते हैं, जितना भी हमारा बचता है, क्योंकि मेरा था, मैं कई जगह पे छोटे-छोटे तशलों में अलग-अलग तरह से ही इसको फैला रही थी, तो मैं आपको दिखाती भी जा रही थी कि देखिए इस तरह से ही आपको करना है। बाकी आप लोगों का तरीका सबका अलग-अलग होता है, मेरा तरीका ये है बनाने का, तो मैं इस तरह से बना रही हूँ। फिर इस तरह से देखिए ये बहुत ज़्यादा फैल गया था और फैलने के बाद इसको हम क्या करेंगे, अच्छे से एक हम ढक्कन ले लेंगे। पहले तो हम अलग-अलग, देखिए एक ही जगह अगर आप बनाना चाहते हैं तो आप एक ही जगह बनाइए, अगर अलग-अलग तशलों में बनाना चाहते हैं तो आप अलग-अलग तशलों में बनाइए। और उसको फिर क्या करिए, किसी भी बर्तन की मदद से जो नीचे से बिल्कुल बराबर हो उस पर देसी घी लगा लीजिए, या घी या जो भी आप जिसको भी यूज़ करना चाहते हैं, इस तरह से हर तशले पे, जैसे मैंने कई तशले यूज़ करे हैं इसमें लगाने के लिए, तो मैं थोड़ा-थोड़ा करके हलवे को इस तरह से दबा दूंगी। इससे क्या होगा, वो बहुत अच्छा शेप ले लेगा। और इसको थोड़ी देर हम रख देंगे, रखेंगे क्या, 5 मिनट रखेंगे। उसके बाद हम इस तरह से इस पर, अ, कतली बनाने, कतली का हलवा होता है ना जिसमें पीस बन जाते हैं, बर्फी वगैरह की जैसे पीस होते हैं, तो तुरंत ही हमें क्या करना है, यहाँ पर इसको कट लगा देना है, क्योंकि हमने घी इसमें ऐड करा है। तो आपको भी पता है जब हम घी ऐड कर लेते हैं तो वो थोड़ी देर बाद जब जमता है तो वो टाइट हो जाता है। तो हमें गरम जब होगा तभी हमें क्या करना है, इस तरह से कतलियाँ बना लेनी है। और आप देख रहे हो ना, जो मेवा खाते हैं, मैंने इतने महीन उसको फ-, काटे थे फ्राई करने के बाद कि वो मतलब अगर किसी का बुरे भी नहीं लगेंगे खाने में, होता है ना काफ़ी लोग नहीं खाते हैं, उन्हें नहीं पसंद होता, कुछ मेवे कुछ लोगों को नहीं पसंद होते हैं, तो इसमें पता भी नहीं चलेंगे। और इतना प्यारा कलर भी आ गया था food कलर की वजह से। तो मैंने इस तरह से कतलियाँ बना ली हैं। फिर इसको मैं क्या कर दूंगी, जितने भी मैंने जगह पे मैंने इसको फैलाया था, क्योंकि देखिए ये चने का दाल का हलवा हो या कुछ भी, हम क्वांट-, बहुत कम क्वांटिटी में भी बहुत ज़्यादा बन जाता है। कहते नहीं है ऊपर वाले का नाम लेके शुरू करिए, बिस्मिल्लाह करके शुरू करिए, अल्लाह पाक हर चीज़ में बरकत दे देते हैं। तो बस यही है कि मैंने शुरू करा था, कम से कम चीज़ में शुरू करा था और देखिए कितना ज़्यादा ये हो गया है क्वांटिटी में। तो मैं आपको बस यही दिखा रही थी, इस तरह से मैंने जितने भी तशलों में निकाला था तो मैं उसको बस कट लगा रही थी हर जगह पे यहाँ पर। और इस तरह से आप जब करेंगे ना तो आपको यकीन मानिए इस तरह से एक बार ट्राई करके देखिएगा। सबका बनाने का तरीका मैंने बोला अलग होता है, लेकिन एक बार ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, बहुत ही अच्छा बनता है, टेस्टी बनता है। तो फिर इस तरह से सारे कट लगने के बाद हम इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख सकते हैं या पंखे की हवा में इसे रख दीजिए। ये क्या होगा ना, हल्का हल्का सा इसमें आपका, अ, ऑयल जो है, ये घी जो है वो जमने लगेगा। जब ये गम जम जाएगा तो हल्का सा मैंने क्या किया, इसके डेकोरेशन के लिए लोग चांदी का वर्क भी लगाते हैं, मैंने काजू बादाम ऐड कर दिए हैं और इसको मैंने अच्छे से रख दिया था। ये ठंडा हो गया।
आप इसकी कतली भी निकाल सकते हैं और ऐसे भी खा सकते हैं। तो बस मैं आपसे कहूँगी वीडियो पसंद आए इसे लाइक करिएगा और अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। आज के मुबारक दिन पे मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट vlog में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।